नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Special GuruG यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, बहुत सारे कैंडिडेट्स को इंतजार था दिल्ली में जो गेस्ट टीचर वैकेंसी निकली थी, जिसमें tgt special, pgt special और रिसोर्स सेंटर कोऑर्डिनेटर की वैकेंसी निकाली गई थी, उनके फॉर्म भराए गए थे। तो बहुत सारे कैंडिडेट बार बार पूछे जा रहे थे कि इसकी लिस्ट कब आएगी, document verification कब होगा। तो दोस्तों, 17 नवंबर की डेट पर यहाँ पर दिल्ली गवर्नमेंट की आईबी जो ब्रांच है, इंक्लूसिव एजुकेशन ब्रांच, इन्होंने यहाँ पर वेरिफिकेशन की लिस्ट डाल दी है। तो इस लिस्ट में सारी बातें आपको बताने वाला हूँ कि वेरिफिकेशन आपका किस दिन होने वाला है और क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको लेकर जाने होंगे। तो जो भी साथियों ने फॉर्म भरा था वो इस वीडियो को जरूर देखें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, क्योंकि ये वीडियो दोस्तों सबसे पहले हमारे चैनल पर ही आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर सभी लोग जानते हैं कि यहाँ पर दिल्ली गवर्नमेंट द्वारा गेस्ट वैकेंसी निकाली गई थी, जिसमें tgt special, pgt special और रिसोर्स सेंटर कोऑर्डिनेटर की यहाँ पर भर्ती निकाली गई थी, गेस्ट वैकेंसी निकाली गई थी। वेरिफिकेशन का जो एड्रेस आपका रहेगा वो यहाँ पर आप देख सकते हैं, as per schedule given annexure 3। तो अभी शेड्यूल दिखाने वाला हूँ, उसमें आपका नाम भी होगा, आपका एप्लीकेशन नंबर भी होगा और किस दिन आपको जाना है वो सारी बातें लिखी होगी। At new building of directorate of education, Boulevard road, civil lines, Delhi. तो यहाँ पर आपका वेरिफिकेशन होगा। तो वेरिफिकेशन का जो एड्रेस है वो आप यहाँ पर नोट कर सकते हैं, इस एड्रेस पर आपको जाना होगा। इसके अलावा दो तरह के आपको परफॉर्मा भर के लेके जाने होंगे, एनेक्सर 1 और एनेक्सर 2 अभी आपको दिखाने वाला हूँ। अब बात कर लेते हैं क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको वेरिफिकेशन के टाइम पर लेके जाने होंगे जो वहाँ पर ज़रूरी होंगे। At the time of verification the candidates applicant must bring the following document in original along with one set of photocopy in order mention below with them. तो यहाँ पर जितने भी साथी वेरिफिकेशन में जाने वाले हैं वो निम्नलिखित डॉक्यूमेंट्स लेकर जाएंगे। क्या क्या डॉक्यूमेंट है वो आपको बता देता हूँ। सबसे पहले अगर बात करें तो जो आपने APPLICATION FORM भरा था उसका प्रिंट आउट लेकर जाना होगा, जिसमें सिग्नेचर और डेट आपकी मेंशन रहेगी। अगर आपने प्रिंट आउट नहीं निकाला था तो उसको दोबारा प्रिंट आप निकाल सकते हैं। अभी बताने वाला हूँ किस तरीके से निकालना है। APPLICATION FORM का प्रिंट आउट निकालने के लिए दोबारा से आपको रिक्रूटमेंट के वेबसाइट पर आना होगा। यहाँ पर ऑनलाइन APPLICATION FORM के इस लिंक पर क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पर दो ऑप्शन नजर आएंगे, REPRINT APPLICATION FORM, तो इस पर क्लिक करके दोबारा से यहाँ पर आप एप्लीकेशन आईडी और डेट ऑफ बर्थ डालकर दोबारा से अपना जो फॉर्म है उसको प्रिंट कर सकते हैं। अगर आप अपनी एप्लीकेशन आईडी भी भूल भूल गए हैं तो वो एप्लीकेशन आईडी आईडी भी आप यहाँ से रिकवर कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा एप्लीकेशन आईडी, जिसमें आपका सर्च फॉरगेट एप्लीकेशन आईडी, यहाँ पर आपने कौन सी पोस्ट में अप्लाई किया था उसमें से जो भी पोस्ट है वो सिलेक्ट करेंगे, अपना आधार नंबर डालेंगे और ओटीपी जनरेट करके ओटीपी डालेंगे तो आपकी एप्लीकेशन आईडी भी आ जाएगी। इससे भी आसान तरीका ये है दोस्तों एप्लीकेशन आईडी प्राप्त करने का कि ये जो लिस्ट है उसमें आपके नाम के साथ आपकी एप्लीकेशन आईडी लिखी है, तो डायरेक्ट वहां से आप एप्लीकेशन आईडी देख सकते हैं और अपना फॉर्म को दोबारा से प्रिंट कर सकते हैं। तो सबसे मेन बात तो फॉर्म की थी। दूसरी बात यहाँ पर जो बोली गई है, अंडरटेकिंग लेकर जानी है annexure 1 along with personal detail form. तो कौन सा है एनेक्सर 1 वो आपको दिखा देता हूँ। यह है दोस्तों अंडरटेकिंग एनेक्सर 1 की, इसका आपको प्रिंट निकालना है और इसमें जो जो चीज़ें पूछी गई हैं वो सारी फिल करनी है और ये भर के आपको लेकर जाना है अंडरटेकिंग के तौर पर, जिसमें आपको यहाँ पर सिग्नेचर उसी समय करने हैं, आपका नाम, आधार नंबर, मोबाइल नंबर लिखना है। इसके बाद ये चीज़ें आपको आपका नाम और डॉटर ऑफ या सन ऑफ जो भी है, वाइफ ऑफ, वो यहाँ पर आपको भरना पड़ेगा। तो इस तरीके से आपको ये सारी चीज़ें भर के लेकर जानी होगी। दूसरा है एक पर्सनल डिटेल का फॉर्म जो कि एनेक्सर 2 जिसे बोला जा रहा है। ये फॉर्म दोस्तों आपको प्रिंट निकालना है और ये भरकर लेकर जाना है। इसमें आपको अपनी एप्लीकेशन अपना एप्लीकेंट का नाम लिखना है, एप्लीकेशन आईडी जो आपने फॉर्म भरा था उसकी एप्लीकेशन आईडी, कौन सी पोस्ट में अप्लाई किया है वो आपने भरना है, डेट ऑफ बर्थ, कैटेगरी आपकी कौन सी है, जनरल है, S C S T O B C है वो भरना है, father's husband name, education qualification जो भी आपकी है सारी भरनी है, C R R number, R C I का रजिस्ट्रेशन नंबर भरना है, स्पेशलाइजेशन यानी कौन सी डिसेबिलिटी में स्पेशलाइजेशन है वो भरना है, आपका रेजिडेंशियल एड्रेस यहाँ पर भरना है, Aadhaar number, mobile number, email ID और नियरेस्ट स्कूल फॉर ज्वाइनिंग, आपके घर से जो सबसे नियरेस्ट स्कूल रहेगा वो आपको भरना है। तो ये आप ब्लैंक छोड़ सकते हैं, वहीं पर जाके पूछ सकते हैं वेरिफिकेशन के टाइम पर यहाँ पर कौन सा स्कूल आप भर सकते हैं। इसके बाद आपके सिग्नेचर होंगे और यहाँ पर डेट डाली जाएगी। तो ये दो परफॉर्माज हैं जो आपको सभी डॉक्यूमेंट के साथ भरकर लेकर जाने होंगे। अब बात कर लेते हैं बाकी डॉक्यूमेंट्स की। दसवीं क्लास की मार्कशीट और सर्टिफिकेट ओरिजिनल और फोटोकॉपी आपको लेकर जाना है। बारहवीं क्लास की मार्कशीट और सर्टिफिकेट भी इसी तरीके से लेकर जाना है। इसके बाद बीएड स्पेशल अगर किया है तो उसकी डिग्री और मार्कशीट सारी लेकर जानी है। अगर बीएड स्पेशल के साथ डिप्लोमा स्पेशल किया है तो वो सारी बीएड स्पेशल की डिग्री, बीएड जनरल की डिग्री और डिप्लोमा स्पेशल की सारे क्वालिफिकेशन की मार्कशीट्स और डिप्लोमा आपको लेकर जाना पड़ेगा। इसके अलावा ग्रेजुएशन की मार्कशीट सारे सेमेस्टर की और डिग्री या फिर प्रोविजनल डिग्री अगर है तो वो लेकर जानी होगी। पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा, वो पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री अगर आपने करी है, मास्टर डिग्री कर रखी है तो वो आपको लेकर जानी होगी। जिन्होंने पीजीटी के लिए अप्लाई किया है, रिसोर्स सेंटर कोऑर्डिनेटर के लिए अप्लाई किया है, उनके लिए मास्टर डिग्री यहाँ पर मांगी गई थी। अगली यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट बात है वो है एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना है जहाँ भी आपने काम किया था। ये जो एक्सपीरियंस मांगा था रिसोर्स सेंटर कोऑर्डिनेटर की वैकेंसी के लिए मांगा गया था। इसके बाद आपका आरसीआई रजिस्ट्रेशन यहाँ पर मस्ट है, बिना आरसीआई रजिस्ट्रेशन के आपको यहाँ पर जॉब नहीं मिलेगी, तो अपना आरसीआई रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट की कॉपी आपको लेकर जानी पड़ेगी। इसके अलावा सीटेट पास यहाँ पर मांगा गया था, तो सीटेट पेपर टू की मार्कशीट सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना पड़ेगा, ओरिजिनल और फोटोकॉपी। इसके अलावा अगर आप कोई रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं जो कि है S C, S T, O B C या फिर ई डब्ल्यू एस, तो इन सभी कैटेगरी के रिगार्डिंग आपको अपने जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो ओरिजिनल और फोटोकॉपी आपको लेकर जानी पड़ेगी। और ओबीसी के बारे में एक बात बताना चाहूँगा, ओबीसी सर्टिफिकेट केवल दिल्ली का ओबीसी ही वैलिड होगा, तो ओबीसी के जो दिल्ली के सर्टिफिकेट होंगे उनको नॉन क्रीमी लेयर यानी एनसीएल सर्टिफिकेट भी 2023-24 का लेकर जाना पड़ेगा। जितने भी ओबीसी कैंडिडेट्स हैं उनको बता देना चाहता हूं कि ओबीसी सर्टिफिकेट वालों को हर साल एक सर्टिफिकेट रिन्यू कराना होता है जिसे एनसीएल कहते हैं, नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट। ये हर फाइनेंशियल ईयर में दोस्तों रिन्यू कराना होता है, तो 2023-24 के लिए आपको अप्लाई कर देना है अगर नहीं किया है तो। वेरिफिकेशन से पहले पहले आपका एनसीएल सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, क्योंकि एनसीएल सर्टिफिकेट की जरूरत यहाँ पर पड़ने वाली है केवल और केवल दिल्ली ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए। इसके बाद अगर आप पर्सन विद डिसेबिलिटी हैं तो उसका डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना है। दो रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपको लेकर जानी है, आप दो से ज़्यादा ज़रूर लेकर जाएँ क्योंकि वहाँ पर ज़्यादा फोटोग्राफ की ज़रूरत पड़ सकती है। इसके बाद फोटो आइडेंटिटी प्रूफ, यहाँ पर कोई भी आपका सरकारी आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए, चाहे वो आधार कार्ड हो, आपका वोटर आईडी कार्ड हो या फिर पैन कार्ड हो। यहाँ पर आधार कार्ड को प्रेफर किया गया है।
Present and permanent address proof, तो इसके लिए आपका आधार कार्ड एड्रेस प्रूफ के तौर पर यहाँ पर वैलिड होगा, तो वो आप लेकर जा सकते हैं। तो ये जितने भी डॉक्यूमेंट्स मैंने बताए हैं ये सारे आपको अच्छे से समझ आ गए होंगे। वेरिफिकेशन के लिए इन सभी डॉक्यूमेंट्स की ओरिजिनल और फोटोकॉपी के दो या तीन सेट आपको लेकर जाने पड़ेंगे। कुछ और इंपॉर्टेंट बातें हैं वो आपको बता देता हूँ। Those applicants who have applied for multiple post, यानी ऐसे साथी जिन्होंने एक से ज़्यादा पोस्ट में अप्लाई किया है, क्योंकि तीन पोस्ट यहाँ पर निकली थी तो बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो अलग अलग पोस्ट में एलिजिबल थे और उन्होंने तीनों में अप्लाई कर दिया है। तो ऐसे लोगों को यहाँ पर फोटोकॉपी के अलग अलग सेट लेकर जाने पड़ेंगे, उनका वेरिफिकेशन अलग अलग काउंटर पर वहाँ पर होगा। तो ऐसी स्थिति में आपको अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग फोटोकॉपीज़ के सेट लेकर जाने पड़ेंगे ताकि आपको वहाँ पर कोई दिक्कत ना हो। इसके बाद यहाँ पर एक और चीज़ इंपॉर्टेंट जो बताई गई है वो ये है, in addition to above if any applicant is selected for multiple post then he she will join on single post as per his her preference and engagement on the remaining post shall stand cancel. यहाँ पर ये बात बोली गई है कि आपने मान लीजिए तीन पोस्ट में अप्लाई किया है और तीनों में ही आपका सिलेक्शन हो जाता है, तो ऐसा नहीं है कि आप तीनों में ही ज्वाइन करेंगे। आप अपनी प्रेफरेंस के हिसाब से आपसे प्रेफरेंस वहाँ पर मांगी जाएगी और प्रेफरेंस के हिसाब से केवल एक ही पोस्ट में आप वहाँ पर ज्वाइन करेंगे, जो भी आपका मन करेगा। इसके बाद बाकी जो दो पोस्ट बचेंगी वो आपकी कैंसिल कर दी जाएंगी और उस पर आप दोबारा से वहाँ पर कोई भी फ्यूचर में बाद में कोई भी यहाँ वहाँ पर क्लेम नहीं कर सकते कि मुझे ये पोस्ट छोड़कर दूसरी पोस्ट में ज्वाइन करना है। जो पोस्ट आप पहली बार सिलेक्ट कर लेंगे ज्वाइन करने के लिए, उसी में आपको वहाँ पर ज्वाइन करना पड़ेगा। अंडरटेकिंग मैंने आपको दिखा दी है दोस्तों। इसके अलावा जो पर्सनल डिटेल का फॉर्म है, ये दोनों चीज़ों का आप प्रिंट निकालेंगे इसी पीडीएफ में से और इनको भर कर लेकर जाएंगे। अगर भरने में कोई समस्या आ रही है तो डायरेक्ट इनको ब्लैंक लेकर जाएंगे, वहीं पर जाकर ऑफिशियल से पूछकर इन परफॉर्मेंस को अच्छे से भरेंगे बिना गलती के। अब बात कर लेते हैं दोस्तों लिस्ट की। तो यहाँ पर दोस्तों जितने भी फॉर्म भरे गए थे सभी को यहाँ पर वेरिफिकेशन के लिए बुला लिया गया है। आप देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पर पहला जो नाम है मैना देवी का है, इन्होंने तीनों पोस्ट में अप्लाई किया है, तो तीनों के नाम, तीनों पोस्ट के लिए इनके नाम एक साथ लिखे हैं। इन्होंने पीजीटी में अप्लाई किया है, रिसोर्स सेंटर कोऑर्डिनेटर में अप्लाई किया है और tgt special वाली वैकेंसी में अप्लाई किया है। आपका नाम यहाँ पर लिखा है, एप्लीकेशन आईडी भी यहाँ से आपको मिल जाएगी, डेट ऑफ बर्थ लिखी है, कैटेगरी लिखी है, अगर आपकी कोई डिसेबिलिटी है तो वो भी लिखी है और वेरिफिकेशन की डेट यहाँ पर लिखी है। तो जितने भी नाम के आगे ये डेट लिखी है उन सभी को 25 नवंबर से दोस्तों आपके वेरिफिकेशन शुरू हो रहे हैं। इन सभी कैंडिडेट्स को 25 नवंबर को जाना होगा वेरिफिकेशन के लिए। वेरिफिकेशन का जो एड्रेस है वो आपको बता, बता चुका हूँ मैं ऊपर, दोबारा से एक बार आपको दिखा देता हूँ। ये दोस्तों यहाँ पर जो एड्रेस लिखा है इसी एड्रेस पर आपको वेरिफिकेशन के लिए जाना होगा सभी डॉक्यूमेंट्स के साथ में। जो भी डेट और टाइम आपको वेरिफिकेशन के लिए अलॉट हुआ है उसी दिन आपको जाना पड़ेगा। अगर आप ये वेरिफिकेशन का दिन मिस कर देते हैं तो आपका जो कैंडिडेचर है वो कैंसिल माना जाएगा और मेरिट में आपके बाद वाले कैंडिडेट को वहाँ पर मौका मिल जाएगा। तो जो भी साथी इच्छुक हैं और पूरी तरह से एलिजिबल हैं वैकेंसी में, तो वेरिफिकेशन की डेट मिस ना करें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि सभी कैंडिडेट्स तक जानकारी पहुंच जाए। बहुत बार ऐसा होता है कि कैंडिडेट्स को पता ही नहीं लगता है कि वेरिफिकेशन की डेट आ गई है और वो वेरिफिकेशन मिस कर देते हैं। तो ऐसी स्थिति किसी भी, किसी के भी साथ नहीं आनी चाहिए, सभी को जानकारी मिलनी चाहिए कि वेरिफिकेशन की डेट आ चुकी है।
तो दोस्तों ये पूरी लिस्ट है, डाउनलोड कर लीजिए आप, ये पूरी लिस्ट आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक आपको हमारे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से ये पूरी पीडीएफ आप डाउनलोड कर पाएंगे और अपने अपने नाम के आगे वेरिफिकेशन की डेट यहाँ पर देख पाएंगे। पूरी लिस्ट की अगर बात करें तो आपको दिखा देता हूँ कुल कितने लोगों को यहाँ पर वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया है। टोटल यहाँ पर 4307 लोगों की लिस्ट है ये, जिनको वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया है। और लास्ट जो डेट है वेरिफिकेशन की वो 5 दिसंबर रखी गई है, यानी 5 दिसंबर तक आपके इन सभी कैंडिडेट्स के वेरिफिकेशन होंगे अलग अलग डेट्स पर, और जिसके नाम के आगे जो डेट लिखी है उसको उस दिन सभी डॉक्यूमेंट के साथ वहाँ पर वेरिफिकेशन में अपेयर होना होगा। तो दोस्तों पूरी, मुझे पूरी उम्मीद है आपको ये जानकारी और ये वीडियो अच्छे समझ आ गई होगी। तो जो जो डॉक्यूमेंट मैंने आपको बताए हैं अच्छे से तैयारी कर लीजिए, उन सभी की फोटोकॉपीज़ करा लीजिए, सेट बना लीजिए। अगर आपके कोई भी डाउट्स है वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए। अब हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपके सभी कमेंट का सही से आंसर दे पाएँ और वेरिफिकेशन में आपकी पूरी हेल्प कर पाएँ। दोस्तों अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि सभी कैंडिडेट्स तक जिनका नाम इस लिस्ट में है उन तक ये जानकारी पहुंच जाए और समय रहते अपने डॉक्यूमेंट तैयार कर लें, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे होंगे जो दिल्ली से बाहर के हैं और दिल्ली में वेरिफिकेशन के लिए आएंगे, तो उन सभी को वहाँ पर अपने कन्वेंस का इंतजाम करना पड़ेगा, ट्रांसपोर्ट का इंतजाम करना पड़ेगा। तो ऐसी स्थिति में सभी तक ये समय पर जानकारी पहुँचनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों ऑल इंडिया में स्पेशल एजुकेशन और सभी प्रकार की टीचिंग वैकेंसी से जुड़ी ऑथेंटिक जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसके साथ साथ हमारे चैनल की सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।